अब बात करते हैं mangrove की, और यहाँ पर इसके बेनिफिट्स और किस तरह से climatechange से निपटने में ये काम कर रही है ये हम बता ही चुके हैं। यहाँ पर अब कुछ report आपके साथ शेयर कर रहे हैं। एफ ए ओ 2020 और Global Mangrove Alliance की द स्टेट ऑफ mangrove की report ये बताती है कि जो mangrove loss की ओवरऑल रेट है उसमें गिरावट देखने को मिली है, जो कि एक अच्छी न्यूज़ है। साथ ही साथ एफ ए ओ 2020 की report बताती है कि 40 वर्षों में ग्लोबल लेवल पर 20% से अधिक mangrove नष्ट हो गए हैं, लेकिन लास्ट डिकेड में नुकसान की दर धीमी हो गई है और 2010 से 2020 के बीच में 23% की कमी आई है। साथ ही report में बताया कि लगभग 393,000 हेक्टेयर नए mangrove वन उन क्षेत्रों में उगाए जहां वे 2000 में मौजूद नहीं थे, जिससे पिछले 20 वर्षों में वैश्विक नुकसान के आधे से अधिक की भरपाई हो गई है। बात करें Bharat की तो India state of forest report बताती है कि देश में mangrove covering 4,992 square kilometre की है, जो देश के कुल जियोग्राफिकल एरिया का 0.15% है एवं 2019 के आकलन की तुलना में देश के mangrove कवर में 17 स्क्वायर किलोमीटर की शुद्ध वृद्धि हुई है। वहीं यह report ये भी बताती है कि सुंदरबन का जो डेंस mangrove forest है उसमें 2 स्क्वायर किलोमीटर की कमी देखने को मिली है और गुजरात के mangrove में भी कमी आई है। यहीं बीरबल साहनी इंस्टीट्यूट पैलियो साइंस बताता है कि 2070 तक 50% mangrove रिड्यूस एवं शिफ्ट हो जाएंगे, जो कि बड़ी चिंताजनक बात है। और ये बताता है कि जो प्रयास चल रहे हैं उसके अंदर और, अ, प्रयासों की जरूरत है ताकि mangrove को बचाया जा सके।